हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। एक बार पुनः Shiv coaching classes 2.0 पर स्वागत है और भौतिकी विज्ञान का चैप्टर वन का second वीडियो है। इसके पहले फर्स्ट वीडियो मैंने अपलोड कर दिया था, जिसमें बच्चों ने कहा था कि सर अगला वीडियो अपलोड कीजिए और डेली अपलोड कीजिए। तो आपके लिए second वीडियो है जिसमें हम चर्चा करेंगे भौतिकी की शाखाएं। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। देखिए, परीक्षा की दृष्टिकोण से प्यारे भाइयों हर चीज़ महत्वपूर्ण नहीं होता, लेकिन कभी-कभी दो दो अंक में क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं, तो आपको समझना जरूरी है कि भौतिकी को कितने भागों में बांटा गया। तो भौतिकी को दो भागों में बांटा गया। अच्छा, भौतिकी क्या कहलाता है प्यारे भाइयों, आपको पता होना चाहिए। प्रकृति और प्राकृतिक संबंधी घटनाओं का अध्ययन करना। जैसे मान लीजिए सूर्य अस्त हो रहा है, है ना, सूर्य डूब रहा है या कि सूर्य उग रहा है, सूर्य क्या है भाई, है ना, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है, सूर्य की परिक्रमा कौन करता है, पृथ्वी की आकार कैसी है, पृथ्वी अपने मतलब घूर्णन अक्ष पे कितने समय में घूम जाता है, पृथ्वी की सूर्य की परिक्रमा कितने समय में लगाता है, ये संपूर्ण अध्ययन हम क्या, क्या कहलाता है प्यारे भाइयों, भौतिकी। यानी प्रकृति में जो भी घटनाएं आपको दिख रही है उसका हम अध्ययन करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, भौतिकी। जैसे लाइट जल रहा है ना, यानी बल्ब जल रहा है प्यारे भाइयों, इसका कारण क्या है, प्रकाश किरणें हमारे यहाँ तक पहुँच रही है, इसका कारण क्या है। इसी प्रकार से आप विभिन्न प्रकार की घटनाओं का जब अध्ययन करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, भौतिकी। तो भौतिकी आपको क्लियर हो गया प्यारे भाइयों। प्रकृति और प्राकृतिक घटनाओं का अध्ययन ही भौतिकी कहलाता है। भौतिकी को दो भागों में बांटा गया, चिरसम्मत भौतिकी और आधुनिक भौतिकी। आधुनिक भौतिकी का तात्पर्य है प्यारे भाइयों कि आज के जमाने में जो भी सिद्धांत खोजा जा रहा है या कि 1900 ईस्वी के बाद जो भी मतलब सिद्धांत बनाए गए, उन सिद्धांतों का अध्ययन करना आधुनिक भौतिकी के अंतर्गत आता है। लेकिन 1900 ईस्वी के जो पूर्व का क्रमबद्ध सुव्यवस्थित ज्ञान है, है ना, उस भौतिकी को हम कहते हैं चिरसम्मत भौतिकी। चीजें क्लियर हो गई। मतलब 1900 से पहले जो भी सिद्धांत दिए गए, जो भी नियम बनाए, उन सिद्धांतों का अध्ययन करना, उन नियमों का अध्ययन करना चिरसम्मत भौतिकी कहलाता है। वहीं पे हम आधुनिक भौतिकी की बात करते हैं प्यारे भाइयों, तो आधुनिक भौतिकी के अंतर्गत क्या होता है कि 1900 से ईस्वी के बाद की जो भी भौतिकी होती है प्यारे भाइयों, उसे हम कहते हैं आधुनिक भौतिकी। ओके, चलिए अब देखते हैं चिरसम्मत भौतिकी के प्रकार। तो आप लोगों ने समझ लिया प्यारे भाइयों, आधुनिक भौतिकी और चिरसम्मत भौतिकी दो प्रकार होते हैं। अब हम पढ़ेंगे क्या, चिरसम्मत भौतिकी के प्रकार। पहला यांत्रिकी, इनकी परिभाषाएं भी लिखते चलना, नोट डाउन भी करते चलना है। देखिए, यांत्रिकी सबसे पुरानी शाखा है, इसके अंतर्गत स्थिर और धीमी चाल से गतिमान वस्तुओं का अध्ययन किया जाता है। कहने का मतलब जैसे घूर्णन ऊर्जा, जड़त्व आघूर्ण, गुरुत्वाकर्षण, दाब, श्यानता, पृष्ठ तनाव, इनका जब हम अध्ययन करते हैं प्यारे भाइयों, तो ये किस शाखा के अंतर्गत आता है, यांत्रिकी। मतलब जिसकी चाल बहुत मंद। अब श्यानता कैसे होता है, द्रव की परतें एक दूसरे के ऊपर गति करते हैं प्यारे भाइयों। क्या होते हैं, द्रव की परतें एक दूसरे के ऊपर गति करते हैं, तो उनके बीच एक विपरीत घर्षण बल लग रहा होता है, उसे श्यानता कहते हैं। समझ रहे हैं ना।
तो यांत्रिकी के अंतर्गत हम, हम क्या अध्ययन करते हैं, धीमी गति से यानी धीमी चाल से गतिमान वस्तुओं का अध्ययन करते हैं। जैसे मैंने बता ही दिया प्यारे भाइयों, घर्षण हो गया है ना, ऊर्जा हो गया, गति के नियम हो गए, गति के समीकरण हो गए, तो इन सब का अध्ययन किसके अंतर्गत करते हैं, यांत्रिकी के अंतर्गत। अब ऊष्मागतिकी क्या है प्यारे भाइयों, ऊष्मागतिकी, अब देखिए ऊष्मा संबंधित कोई भी तथ्य है, जैसे हम ऊष्मा संबंधित अध्ययन करेंगे, ठीक है, उसे हम क्या बोलेंगे, जैसे एंट्रॉपी में परिवर्तन, ताप में परिवर्तन, किसी वस्तु या निकाय के आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, ठीक है ना, ऊष्मा इंजन की दक्षता, ये किसके अंतर्गत अध्ययन करेंगे, तो यांत्रिकी के अध्ययन कर, अ, अंतर्गत। अर्थात भौतिकी की वह शाखा जिसके अंतर्गत ऊष्मा और ताप से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रक्रमों का अध्ययन करते हैं, उसे हम कहते हैं ऊष्मागतिकी। समझ गए, भौतिकी की वह शाखा जिसके अंतर्गत ऊष्मा और ताप से संबंधित विभिन्न प्रकार की घटनाओं का अध्ययन करते हैं, उसे कहते हैं प्यारे भाइयों ऊष्मागतिकी। मैं आपको बता रहा हूं, एग्जाम्पल लिखना तो लिख सकते हैं, कैसे, जैसे आंतरिक ऊर्जा, किसी पदार्थ की आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, किसी पदार्थ के ताप व एंट्रॉपी में परिवर्तन, किसी पदार्थ के ताप व एंट्रॉपी में परिवर्तन, ठीक है ना, क्लियर हो गया ऊष्मागतिकी। मतलब ऊष्मा से संबंधित या ताप से संबंधित अध्ययन ही ऊष्मागतिकी कहलाता है। सिंपल है, यानी इस शाखा के अंतर्गत ऊष्मा और ताप की अवधारणाओं का अध्ययन करते हैं। क्लियर है, समझ गए ना। यांत्रिकी के अंतर्गत क्या होता है प्यारे भाइयों, धीमी गति से यानी कोई ये धीमी चाल से कोई वस्तु गतिमान है तब उसका हम अध्ययन करेंगे, उससे संबंधित तथ्य, तथ्यात्मक चीजों का अध्ययन करेंगे, वो यांत्रिकी के अंतर्गत होता है। और ऊष्मा तथा ताप से संबंधित अध्ययन करते हैं उसे कहते हैं ऊष्मागतिकी। इसके बाद बात करते हैं प्रकाश की। चार भागों में बांटा गया है चिर सम्मत भौतिकी को, चार भागों में बांटा गया है। एक था यांत्रिकी, दूसरा ऊष्मागतिकी, फिर प्रकाशिकी और विद्युत चुंबकत्व। अब प्रकाशिकी के अंतर्गत क्या होगा प्यारे भाइयों, ये भौतिकी की एक शाखा है जिसके अंतर्गत हम प्रकाश से संबंधित होने वाली घटनाओं का अध्ययन करते हैं। भौतिकी की एक शाखा है जिसके अंतर्गत प्रकाश से होने वाली विभिन्न घटनाओं का हम क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं। जैसे प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का व्यतिकरण, प्रकाश का वितरण, तरंग प्रकाश की, प्रकाश तरंग की द्वितीय प्रकृति, इन तमाम चीजों का अध्ययन करना प्यारे भाइयों प्रकाशिकी के अंतर्गत रखा गया है। ठीक है ना, चीजें क्लियर हो गई। यानी प्रकाश से संबंधित अवधारणाओं का हम यदि अध्ययन करें उसे कहते हैं प्रकाशिकी। चीजें क्लियर, समझ गए। चलिए अगला है अपना प्रकार जो विद्युत चुंबकत्व, मतलब चिर सम्मत भौतिकी का चौथा जो आपका है टाइप प्यारे भाइयों विद्युत चुंबकत्व। अब इसमें क्या करेंगे, विद्युत चुंबकत्व और इनके विकिरणों का अध्ययन करेंगे। इसके अंतर्गत हम क्या करते हैं, विद्युत चुंबकत्व एवं विद्युत चुंबकीय विकिरणों का अध्ययन करते हैं। मतलब जिसके अंतर्गत जो अध्ययन करते हैं प्यारे भाइयों उसी के आधार पर उसका नाम दे दिया गया है। इसके बाद अपन चर्चा कर लेते हैं किसके बारे में, आधुनिक भौतिकी को। प्यारे भाइयों आधुनिक भौतिकी को जो है, है ना, ज्यादा से ज्यादा पांच छह भागों में बांटा गया है। चीजें देखते हैं थोड़ा सा।
तो सबसे पहले बात करते हैं आधुनिक भौतिकी क्या है प्यारे भाइयों। आधुनिक भौतिकी है 1900 ईस्वी के बाद, मैंने क्या कहा था, 1900 ईस्वी के पहले जो भी तथ्यात्मक चीजें, नियम, सिद्धांत बनाएगी उसके अंतर्गत जो भी अध्ययन करते हैं उसे चिरसम्मत भौतिकी कहते हैं। और आधुनिक भौतिकी क्या है, 1900 ईस्वी के बाद भौतिकी जो भी मतलब नियम बनाए गए, सिद्धांत दिए गए, है ना, उसकी थ्योरी का जो भी वर्णन किया गया वो समस्त भौतिकी आधुनिक भौतिकी है। जिसमें पहला है सापेक्षिकता का सिद्धांत। इसके अंतर्गत जैसे आपने पढ़ा यांत्रिकी, यांत्रिकी में क्या था प्यारे भाइयों, जो थोड़ा मंद गति से चलता है, बहुत चाल बहुत कम होता है, उसके अंतर्गत हम अध्ययन करते हैं, वो यांत्रिकी कहलाता है। लेकिन वहीं पे यदि तीव्र गति से मतलब कोई वस्तु गति कर रहा है, तब प्यारे भाइयों हम उसके अंतर्गत जो अध्ययन करते हैं उसे कहते हैं सापेक्षिकता का सिद्धांत। मतलब इसके अंतर्गत तीव्र चाल से गतिमान वस्तुओं का अध्ययन किया जाता है। और सापेक्षिकता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था, अल्बर्ट आइंस्टीन ने किया था। तो ये आधुनिक भौतिकी के टाइप्स हैं, प्रकार हैं, मतलब मुख्य शाखाएं हैं आधुनिक भौतिकी के। सापेक्षिकता का सिद्धांत मतलब तीव्र गति से कोई वस्तु गति कर रहा है तब अध्ययन करेंगे तो सापेक्षिकता का सिद्धांत कहलाएगा। इसके बाद बात करते हैं क्वांटम यांत्रिकी। इसके अंतर्गत सूक्ष्मतम कणों, आधुनिक भौतिकी के सिद्धांतों, प्रकाश तथा द्रव्य की द्वैतीय प्रकृति आदि का अध्ययन किया जाता है। क्वांटम यांत्रिकी के अंतर्गत क्या अध्ययन किया जाता है, सूक्ष्म कणों, अत्यंत सूक्ष्म कण है, जैसे डी ब्रॉगली ने बताया कण की द्वैतीय प्रकृति प्यारे भाइयों, तो ये क्वांटम यांत्रिकी के अंतर्गत आता है। तो इसके अंतर्गत सूक्ष्मतम कणों, आधुनिक भौतिकी के सिद्धांत, मतलब जो अब मॉडर्न में भौतिक बनाया गया, जो भी उनके जो भी सिद्धांत हैं उनका अध्ययन करेंगे। इसके अंतर्गत द्रव्य की द्वैतीय प्रकृति का अध्ययन करेंगे, ठीक है ना। परमाणु भौतिकी, परमाणु से संबंध अर्थ निकलता है कि परमाणु की संरचना, है ना, और उसके गुणों का अध्ययन करते हैं प्यारे भाइयों, तो वो क्या कहलाएगा, परमाणु भौतिकी कहलाएगा। सिंपल है, इनमें एक एक लाइन आपको पढ़ना है, लिखना भी है कि परमाणु से संबंधित संरचना, परमाणु के गुण का अध्ययन करना परमाणु भौतिकी के अंतर्गत रखा गया। यानी भौतिकी की वह शाखा जिसके अंतर्गत, यहां पर आप लिखोगे परिभाषा लिख सकते हो, भौतिकी की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम परमाणु की संरचना और परमाणु के गुणों का अध्ययन करते हैं, समझ रहे हैं, उसे हम कहते हैं परमाणु भौतिकी। इसी प्रकार नाभिकीय भौतिकी, नाभिक में होने वाली घटनाओं या परमाणु के नाभिक में जो भी गुण होता है, जैसे नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, तो ये प्यारे भाइयों परमाणु से संबंधित जो भी घटनाएं होती हैं, परमाणु के अंदर को जो भी गुण होता है, अर्थात जो नाभिक से रिलेटेड होता है, उसका अध्ययन करते हैं, उसे कहते हैं नाभिकीय भौतिकी, जो कि ट्वेल्थ क्लास में आपको बारीकी से समझोगे कि नाभिकीय भौतिकी के अंतर्गत कैसे क्या अध्ययन करना। ओके, चलिए अगला अपना प्रकार है ठोस अवस्था भौतिकी। इसके अंतर्गत क्रिस्टलीय पदार्थों, अर्धचालकों एवं मिश्र धातुओं के गुणों एवं उपयोग का अध्ययन किया जाता है। देखिए अर्धचालक का मतलब क्या होता है, जिसमें अल्प मात्रा में धारा बहे, ठीक है, तो इनको क्या होता है प्यारे भाइयों, ठोस दो पदार्थ होते हैं, उनको आपस में मिलाया जाता है तो वो बन जाता है अर्धचालक। एन टाइप और पी टाइप का अर्धचालक बनता है, ठीक है ना, एन टाइप और पी टाइप का अर्धचालक बनता है। तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। ठोस अवस्था जो भौतिकी प्यारे भाइयों, इसके अंदर क्या करते हैं, क्रिस्टलीय पदार्थ। क्रिस्टलीय पदार्थ क्या होता है, जिनके अवयवी कण एक नियमित क्रम में व्यवस्थित होते हैं, जिनके अवयवी कण एक नियमित क्रम में व्यवस्थित होते हैं प्यारे भाइयों, क्रिस्टलीय पदार्थ कहलाते हैं, क्रिस्टलीय ठोस कहलाते हैं। और जब हम दो या दो से अधिक धातुओं को आपस में मिला दें तो बन जाता है मिश्र धातु। तो ठोस अवस्था भौतिकी के अंतर्गत मिश्र धातुओं का भी अध्ययन करेंगे, उनके गुणों का भी अध्ययन करते हैं, समस्त चीजें। एक टाइप और है इलेक्ट्रॉनिक्स, यहाँ पर नहीं लिखा गया प्यारे भाइयों, जो छठा है, छठा शाखा है आधुनिक भौतिकी का इलेक्ट्रॉनिक्स। इसके अंतर्गत इलेक्ट्रॉन के गुणों पर आधारित युक्तियों एवं अनुप्रयोगों का अध्ययन किया जाता है। क्या प्यारे भाइयों, इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन के गुणों पर आधारित युक्तियों और एवं उसके अनुप्रयोगों का अध्ययन किया जाता है, उसे कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स। ओके, तो इस प्रकार से प्यारे भाइयों आपका हो जाता है कंप्लीट आज का ये वीडियो। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है प्यारे भाई कि आप लोग वीडियो को शेयर करें, अधिक से अधिक लोगों को शेयर करेंगे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा और आपके लिए अगला वीडियो जल्द से अपलोड हो जाएगा। और इसके बाद प्लेलिस्ट बना दिया गया है, तो प्लेलिस्ट में आपको क्रम से वीडियो मिलेंगे, तो आप लोग प्लेलिस्ट एक बार विजिट कर लेना। बाकी इसी प्रकार वीडियो आते रहेंगे। आप लोग यदि हमारा हेल्प करेंगे, सपोर्ट करेंगे, हम आपका पूरा हेल्प करेंगे, हमारा आपसे वादा है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं प्यारे भाइयों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।